नमस्कार दोस्तों मैं हुमान मिंदर और मेरे स्यादल MbSpeaks पे आप सभी लोगों का पहुत स्वागत है वाजपा ने संसदी बोर्ड का अलान किया है यानि के नए संसदी बोर्ड का करन किया है इसमें से कुछ की चुट्टी की गई है तो वहीं इस में पंजाब के पूर आई पेस सद्कार ही एक वाज़ें लानफुरा को जगर दी गई जाहिर से बात है आप जानत चाहते हूंगे मैं आपको डिटेल से बताऊंगी कि इन्हें क्यों बोल्ड में शामिल किया गया और ये कौल है आप सब को जान पाएंगे मेरे साथ बने रही है पूरी वीडियो में अगर आप पहली बार मेरे चैनल के आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो अची लगे तो आप इस वीडियो को लएक कीजिए इसों शेयर कीजिए और इस पर इसमें कमेंड कीजिए तो मैं बात कर रहे थी नए सल्सदीय बोर्ड की वासबागे जिसका कठन किया गया है भारती दंदापार्टी ने नए सल से दिये बोर्ड का ऐलान किया थे इसमें वरिष्ट नेताओं को याने के नितिम गटकरी और शिवराद चौहान को जगा नहीं निलिये हैं थाला कि बोर्ड में पंजाब से एकवाल सिंग लालपुरा को इसमें स्पेस दिया गया है जो कि बर्तवान में राश्टी ये अर्पसंकक आयोग के अत्यक्ष्पी है इकवाल सिंग लालपुर को इससे पहले केंद्र ने 2021 में ये जिम्मेदारी स्वापी थी भासपा के नए सलसदी मोर में शामिल किये गए इकवाल सिंग लालपुरा राजदीती में आने से पहले एक IPS आ रूप में काम किया था रिटार्मेंट के बाद लालपुरा राजदीती में आगए और 2012 में वो भासपा भी शामिल हो पह थी इकवाल सिंग लालपुरा का पलिस विवाग में बहुत बड़ा इकवाल है लालपुरा की गिंतीत पंजाब के बड़े सम्मालिक पलिस अदिखा कारगाल में राश्पती पुलिस पदक मेधावी सेवाओं के लिए पुलिस पदक शिरोमनी सिख सहितकार पुरुसकार पुरुसकार सिख विद्वान पुरुसकार से कई सारे पुरुसकार अपने खाने में जोड़े इकवाल सिंग लानपुरा उन तीन अधिकारियों में से थे जिम का नाम 1981 में खालिस्तानी उग्रवादी जनर्राइल सिंग मिर्नावाले को गिर्फतार करने में गिना जाता है। बाद में 1984 में मिर्नावाले को अपरेशन गुरूप स्टार में मार दिया गया। अच्छा महसारी इंट्रेस्टिंग चीज़े हैं लालपुरा की लाइफ में मिर्नावाले को गिर्फतार करने से पूर सरकार की तरफ से बादचीत करने में इन IPS एकबाल सिंग लालपुरा ने अहम भूमिका निबाल दी। इस बादचीत में उन्होंने भिंडावले और इसके से वैयोग्यों को इस हिंसा में बार गए डियाजी SS अत्वाल का पार्तिव शरीर सभ्डे के लिए मनाा लिया था। इस हिंसा में भिंडावाले समर्थकों ने DIG SS अत्वाल को स्वन मंदिर के entrance की studio पे मार गिराया था, इसके बाद उनका शब भी मंदिर में ही रख लिया था, दरसल भिंडावाले ने एक शड़ पर गिर्टार होने की स्यमति दी ती, ये थोड़ी पहले की बात है, जिस समय जन्ने अधिकारी जन्रेल सिंग चाहल को भिंडावाले को क्रिफ्तार करने के लिए विजा था, इन दोनों अधिकारियों के साथ सब डिविजिनल मेजिस्टेट, बेस बुलर भी जहते, जन्रेल सिंग भिंडावाले वही सिख धरम गुरू है, जिनके आतंकी हरकतों को जन्हा के बीच जवर्दस गोलीवारी कोई थी, काफी टकराब हुआ था, बहुत सारे लोग माने गएते, मरने वालों में बिंडावाले भी शाविल थे, इस अपरेशन में सिख समदाए में इंद्रा गांदी के खिलाफ मोहल बन गया था, जिसके बाद उनके ही सुरक्षा कर्मियों, ब्यान सिंग और सत्वन सिंग ने उनकी उन्ही के आवास में, यानि के उंद्रा गांदी के आवास में ही उनकी हत्या करती थे, और 1978 में सिखों और निरंकारियों के बीच हुए, टकराव में भी IPS इखवाल सिंग लालपुरा, उचाह सथिकारी बनाए गए गए इतना ही नहीं, बंजाब में जब आतंगवाद का दोर चल रहा था, तब बतावर पुलिस अतिकारी इकवाल सिंग लालपुरा ने बंदूख थामने वाले युवाव को में स्टीम में जोड़ने में एहम भूमिका निमाई थी, पुलिस कारेकाल में उनके नाम कई उप्रत पुलिस कारेकाल में इकवाल सिंग पंजाब के अमरिसर, कपूर्थला और तरंतार्व जिले में वरिष्ट प्रोफाइल में रह चुके हैं, दोजार इकिस में रस्टी अल्पसंग आयूप का अध्यक्स बनाय जाने के बाद, पहले इकवाल सिंग लालपुरा भाजबा के रस्टी अप्रवक्ता थे और टीवी डिबेट्स में वो जाना माना फेस थे, जब पंजाब में तीन कृशी कानूनों के खिलाब किसानों का विरोध पर दर्शन जारी था, तो लालपुरा अक्सर पंजाब के कही हिसों में दोरों में जाते थे इस दोरार, सग्रूर और ब तो ये थे लानपुरा, पूर आईपेस ऑफिसर, जिन्होंने कई मतबूर काम किये पुलिस में रहते हुए, और सबसे बड़ा काम तो ये था, जो उन्होंने ऑपरेशन ब्लू स्टार से पहले, जो उनको सपा गया था, वो ये था कि उनको गिरिफतार किया जाए, उनसे ब और वो शव भी उन्ही के कहने पे मिंड़ा वाले नो उनको सवपा था, मिंड़ा वाले खुद ये चाहते थे कि उनकी गिरिफतारी कोई सिक अधिकारी ही करे, तबाम सारी चीज़ें हैं दोस्तों, और अब इकवाल सिंग लानपुरा को बीजे पी ने सासेदी बोर्ड में अजे सिक फेस के तोर पे स्पेस दिया है, और देखिये आगे-ागे क्या होता है क्योंकि दो वरिष्ठ लोगों को अलग भी किया है इस मूर्ड से, फिलाल इतना ही दोस्तों, मैं आप से फिर मिलूंगी, आपको ये कंटेंट करसा लगा मुझे आप मेरे कमेंट बॉक्स मे अबदाए जरू दियागा, बेला इतना ही, जय हुँ, जय परेख।